नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raman tech and banking YouTube channel में। जैसा कि दोस्तों आपको मालूम है, मैं अपने इस यूट्यूब चैनल माध्यम से लगातार आपके लिए banking update, CSP update, tips and trick, other helpful information लेके आता रहता हूँ। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मॉर्फो डिवाइस के ऊपर। एक यू I D I की तरफ से एक बहुत बड़ा update आया हुआ है, जिसमें दिया हुआ है कि जनवरी के महीने में 31 दिसंबर के बाद आपकी मॉर्फो डिवाइस काम नहीं करेगी। जी हाँ, यदि आप ए ई पी एस संचालक हैं, आधार कार्ड से आप पेमेंट निकालते हैं, सी एस पी चलाते हैं और आप मॉर्फो डिवाइस का यूज़ कर रहे हैं, तो 31 दिसंबर के बाद से आप मॉर्फो डिवाइस का प्रयोग नहीं कर पाएंगे। आपकी मॉर्फो डिवाइस वर्क करना बंद कर देगी। मॉर्फो डिवाइस से वर्क कौन सा काम बंद हो जाएगा वो सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, और कौन सी मॉर्फो डिवाइस चलेगी वो भी आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो अंत तक देखते रहें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, यू I D I की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, एक सर्कुलर जारी कर दिया गया है, जिसमें मॉर्फो की जो डिवाइस है वो 31 दिसंबर के बाद से वर्क नहीं करेगी। जिसमें आप ई के वाई सी करते हो किसी, यदि आप सी एस पी संचालक हो और अगर आप ई के वाई सी निकालते हो, आधार कार्ड से पैसे निकालते हो, तो वो वर्क नहीं करेगी। नॉर्मल आपका वर्क करती रहेगी, लेकिन आप जो आर डी सर्विस होती है उस पर जो ए पी एस संबंधित कोई भी है वो आप नहीं कर पाओगे। अब बात आती है कि इसमें जो हमारी मॉर्फो डिवाइस है वो कौन सी काम करेगी। तो मैं बता दूं, अभी जो मॉर्फो डिवाइस आ रही हैं तो तीन तरीके के उनके आ रही हैं। एक है तेरह सौ ई, एक है तेरह सौ ई टू और एक है तेरह सौ ई थ्री। इस तरीके से अभी आपके पास देखा होगा तो आपके पास ये तीन मॉडल उपलब्ध होंगे, जिसमें तेरह सौ ई है, तेरह सौ ई टू है और तेरह सौ ई थ्री है। इसमें मैं आपको बता दूं, जो यू I D I की तरफ से update आया है, जो सर्कुलर जारी किया गया है, उसमें तेरह सौ ई और तेरह सौ ई टू को बंद कर दिया गया है। जो मॉडल नंबर इनका तेरह सौ ई है, तेरह सौ ई टू है। यदि ये जो दो आपके पास, आपके पास अगर डिवाइस है तो ये 31 दिसंबर के बाद से आपका ये जनवरी के मंथ में काम नहीं करेगा। और यदि आपके पास तेरह सौ ई थ्री है तो आप निश्चिंत रहिए, आपका नॉर्मल रूप से जैसे आप अभी काम कर रहे हो वैसे आप काम कर सकते हो। तो कहने का मतलब ये है कि यदि आपके पास तेरह सौ ई है, तेरह सौ ई टू है, तो अब आप पे नुकसान होने वाला है, आपको जल्द बहुत जल्द ये बंद होने वाली है और आपको तेरह सौ ई थ्री आपको नया डिवाइस खरीदना पड़ेगा। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण थी। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो मैं फिर से आपसे एक बार गुजारिश करूंगा, मेरी वीडियो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में मेरे जो नोटिफिकेशन का बेल आइकॉन है उसे प्रेस ऑल कर लें, जिससे कि आने वाली सारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास समय समय पर पहुंच सके। Thanks for watch.